Hello my dear friends, I welcome all of you to Vishnu classes. आज हम जानेंगे कि मॉडल क्या होता है, मॉडल्स ऑफ टीचिंग, उसके करेक्टरिस्टिक्स, अज्यूम्पशंस, फंडामेंटल एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं टीचिंग मॉडल के। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो मॉडल होता क्या है। मॉडल मीन्स कि आइडल फिगर, जैसे हम कहते हैं ना कि एग्जैक्ट रेप्लिका। अगर हमने ताजमहल देखना है तो ताजमहल अगर हम नहीं जा सकते तो उसका same as it is model, या फिर आप देखते हो कि किसी कंपनी का जो है सेम उसकी, अ, जो है जितन जैसे भी वो कंपनी बनी होती है सेम एक छोटा सा मॉडल भी बना के रखा होता है। तो वो क्या होता है कि एग्जैक्ट रेप्लिका कंस्ट्रक्शन, जो भी हमने किसी चीज़ को कंस्ट्रक्ट किया हुआ है उसे हम मॉडल बोलते हैं। तो मॉडल कितने टाइप के होते हैं? मॉडल चार तरह के होते हैं, physical model, conceptual model, models, mathematics models and graphic models. अब अगर हम डेफिनेशन देखें तो जॉयस एंड वेल ने भी बोला है कि teaching models are instructional designs, it is also a pattern और plan which can be used to shape a curriculum. बस इतने ही याद कर लेना चाहे कि टीचिंग एक ऐसा मॉडल है जो कि एक इंस्ट्रक्शनल डिजाइन्स हैं, मतलब कि एक शेप पूरा दी हुई है एक प्लान को। नेक्स्ट अगर हम देखें तो जंगीरिया एंड अजीत सिंह ने भी बोला है कि मॉडल क्या है, is a set of inter related activities arranged in a sequence which provides guidelines to realise specific goals. आप इतना इतनी एक एक लाइन याद कर लेना, उतना भी बहुत होगा। क्या है, इंटर रिलेटेड है, अरेंज्ड है, एक सीक्वेंस में है जिससे हम अपने स्पेसिफिक गोल्स तक पहुँच सकते हैं। तो अब, अब हम इसके फीचर्स के बारे में जानेंगे। तो टी-, अ, जो है मॉडल क्या है, टीचिंग स्ट्रेटजीज के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि अगर हम ताजमहल नहीं जा सकते तो हम क्या कर सकते हैं, वैसा मॉडल ला के बच्चों को अच्छे से समझा सकते हैं। क्योंकि अगर हम उनको लाइनें रटाई जाएंगे वो बार बार वही क्रैमिंग करी जाएंगे, वही रि-, लिखी जाएंगे, लेकिन अगर हम उन्हें दिखाएंगे तो वो क्रिएटिव बनेंगे और खुद लिखेंगे, है ना। तो इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइंस हैं एक तरह से, मॉडल्स हैं जो हैं उनको इंस्ट्रक्शन किए जा, इंस्ट्रक्शंस जो हैं इंस्ट्रक्ट किया गया है, डिज़ाइंस अच्छे बने हुए हैं, है ना। Designing educational activities and environment, ये क्या है हमारे गाइडलाइंस एक तरह से, जिससे हम अपनी एजुकेशनल एक्टिविटीज़ और इन्वायरमेंट को जो है डिज़ाइन कर सकते हैं। ये एक पैटर्न और ऐसा प्लान है जिससे हम करिकुलम को शेप भी कर सकते हैं। A guide for teachers action, model जो है क्या है, गाइड भी है कि हमें कैसे पढ़ाना है, क्या करना चाहिए, है ना। अगर हम, मैंने जो अभी एग्जांपल दिया है वही अगर लें तो ताजमहल पढ़ा रहे हैं तो बच्चों को सारा बताएंगे ना, तो वो टीचर भी जो है एक्ट करेगा उसके साथ साथ में। प्रिस्क्रिप्टिव है, मतलब ये खुद को ही सारा जो है प्रिस्क्राइब करता है, मॉडल जो होता है वो अपने बारे में खुद ही सारा कुछ बता रहा होता है। फिर उसके बाद रियलाइजेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स, जब भी हम किसी मॉडल को देखते हैं तो उससे हमें क्या पता चलता है कि अब इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। इंस्ट्रक्शनल मटेरियल होता है सारा उसमें। ये जो मॉडल्स हैं ये क्या होते हैं, साइंटिफिक प्रोसीजर, मतलब कि इस, हमें दिख रहे होते हैं और हम जो है एक्टिवली कर सकते हैं ना, क्रैमिंग का कोई काम नहीं होता यहाँ पे, तो ये क्या है, साइंटिफिक प्रोसीजर है।
स्पेसिफिकेशन ऑफ एनवायरनमेंट, इससे जो है आसपास क्या है वो भी हमें पता चल जाता है। स्पेसिफिकेशन ऑफ परफॉर्मेंस क्राइटेरिया, इससे भी हमें पता चलता है कि क्या करना है, परफॉर्मेंस के बारे में भी पता चलता है और ऑपरेशंस के बारे में भी जो है काम कैसे करना है वो भी हमें पता चलता है। नेक्स्ट अगर हम इसकी क्ला-, क्लासिफिकेशन देखें टीचिंग मॉडल्स की तो वो कैसे कैसे होती हैं। हिस्टोरिकल टीचिंग मॉडल, जैसे मैंने अभी बताया कि जो हमारी हिस्ट्री को बताएं, जैसे ताजमहल जो है हमारी हिस्ट्री को बता रहा है ना, तो हिस्ट्री को बताने वाला मॉडल जो है वो क्या होता है, हिस्टोरिकल टीचिंग मॉडल। हमारी फिलॉसफी जो डिफरेंट डिफरेंट फिलोसफर्स हुए हैं जैसे कि गांधी, टैगोर, है ना, तो वो फिलोसफिकल टीचिंग मॉडल्स हो गए। साइकोलॉजिकल टीचिंग मॉडल्स भी होते हैं, है ना, जो हमारे मेंटल लेवल से रिलेटेड होता है, हमारी साइकोलॉजी के बारे में बताते हैं। नेक्स्ट है teaching model for teacher education. Teacher education के लिए भी कुछ मॉडल्स बनते हैं। फिर उसके बाद है मॉडर्न, मॉडर्न टीचिंग मॉडल्स, ठीक है, आजकल जैसे थ्री डी आर्ट हम यूज़ करते हैं ना, तो वो मॉडर्न टीचिंग मॉडल्स हो गए। सो अब जो है इसमें फंडामेंटल एलिमेंट्स कौन कौन से हैं ये हम देखेंगे। तो इनको भी जो है आप ऐसे ही लिखोगे और कैसे लिख सकते हो आप इसे, जैसे F S S P S A, ठीक है, क्या शॉर्ट फॉर्म याद करोगे, F S S P S A, बार बार याद कर लेना ताकि आप लाइन में ही लिखो, ठीक है। तो है क्या, सबसे पहला होता है फोकस। अब फोकस में क्या होता है कि टीचिंग के हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ठीक है, क्या फोकस है, हमें क्या करना है, हमारे क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। नेक्स्ट है सिंटेक्स। सिंटेक्स में क्या होता है, मॉडल इन एक्शन, मतलब कि स्टेप्स क्या क्या हैं, कैसे हम उसको पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। सोशल सिस्टम है नेक्स्ट, उसमें क्या होता है कि रिलेशनशिप कैसा है स्टूडेंट्स और टीचर के बीच में। फिर उसके बाद फोर्थ आता है प्रिंसिपल्स ऑफ रिएक्शन। अब इसमें क्या है कि reaction of the teacher against the responses of the student, कि, अ, टीचर का क्या रिएक्शन था जो भी बच्चों ने आंसर दिया है। फिर उसके बाद है सपोर्ट सिस्टम। सपोर्ट सिस्टम में क्या है कि जो भी टीचर को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं इन स्ट्रेटजीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए, वो सारा जो है वो सपोर्ट सिस्टम में आता है। नेक्स्ट है एप्लीकेशन। अब एप्लीकेशन क्या है कि कैसे हम इन सभी सिचुएशन में इसे अप्लाई कर सकते हैं इस मॉडल को, वो सारा जो है एप्लीकेशन में आता है। तो ये फंडामेंटल जो, अ, एलिमेंट्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको, अ, जो है एज इट इज़ लिखने हैं, पहले फोकस, फिर सिंटेक्स, फिर सोशल सिस्टम, फिर प्रिंसिपल्स ऑफ रिएक्शन, फिर सपोर्ट सिस्टम और एप्लीकेशन। अब इसके अज्यूम्पशंस कौन-कौन से हैं? सबसे पहले कि अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट होना चाहिए, है ना। फिर उसके बाद इंट्रैक्शन होनी चाहिए, आप, आप आपस में जो है बातचीत होनी चाहिए। फिर उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट हमारे आउटकम्स होते हैं, जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं हम देखते हैं कि हाँ, क्या हमने उनको अचीव कर लिया कि नहीं कर लिया, क्योंकि हम मॉडल्स जो हैं वो हमारे ऑब्जेक्टिव्स ही बताता है। सबसे पहले फोकस में उन्होंने यही बताया। फिर उसके बाद जो है इससे हमें इन्वायरमेंट के बारे में पता चलता है। वैसे तो कोई भी मॉडल जो है परफेक्ट नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल ताजमहल की बता रही हूँ तो वो बिल्कुल डिट्टो तो नहीं होगा, हाँ सेम होगा, लेकिन कुछ ना कुछ जो है हो सकता है कि उसमें सेम ना भी हो। तो कोई भी परफेक्ट मॉडल नहीं होता है ना। डिफरेंट टाइप्स ऑफ learning है, अलग-अलग वे से हम लर्न कर सकते हैं। इसी तरीके से स्टूडेंट्स भी डिफरेंट डिफरेंट तरह के हैं। कई बच्चों को जो है मॉडल वगैरह देख के पढ़ना ज़्यादा पसंद है, कई बच्चे जो है वैसे दूसरे वे से अच्छा पढ़ लेते हैं, है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट तरह के जो है अजम्पशंस भी इसमें हैं। नेक्स्ट इसकी मेरिट्स की बात करें तो सबसे पहले वही कि मॉडल्स होते क्या हैं हमारे ऑब्जेक्टिव्स के लिए, तो ऑब्जेक्टिव्स अचीव करेंगे, टीचिंग को हम, अ, जो है इफेक्टिव करता है। अगर कोई भी टीचर जो है मॉडल लेके पढ़ाता है तो उसकी टीचिंग ही बहुत अच्छी हो जाती है। वो कैसे बच्चे अच्छे वे से समझ पाते हैं मोस्टली। फिर उसके बाद जो है क्लासरूम एनवायरनमेंट जो है प्री डिफाइन खुद को ही डिफाइन करता है, मॉडल ही खुद को डिफाइन कर रहा होता है। बच्चा जो है क्यूरियस हो जाता है जानने के लिए और वो खुद जो है इंटरेस्टिंग, अ, वे से पढ़ता है। फिर उसके बाद जो है उस बच्चे की कॉग्निटिव एबिलिटीज़, जो मेंटल एबिलिटीज़ हैं या इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ हैं वो डेवलप करते हैं, क्योंकि बच्चा जो है, अ, मॉडल से जो है ज़्यादा अच्छे वे से पढ़ पाता है। फिर उसके बाद जो है हमारी टीचिंग और learning को अच्छे से स्पेसिफाई करते हैं मॉडल्स, जैसे हम दिखा के पढ़ रहे हैं, है ना। फिर उसके बाद जो थ्योरीज हैं उसको फॉर्मुलेट कर, हम स-, सिर्फ बच्चों को पढ़ा नहीं रहे, सिर्फ समझा नहीं रहे, उसको दिखा भी रहे हैं, और जो बच्चा देखेगा वो ज़्यादा पिकअप करेगा, वो ज़्यादा सीखेगा। तो इसीलिए जो है हमारे वर्क में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, हमारे रिसर्च वर्क के लिए भी और वैसे हमारे वर्क के लिए भी। और ये जो है वाइड एप्लीकेबिलिटी है, मीन्स कि आपने देखा होगा ज़्यादातर जो है हम यही यूज़ कर रहे हैं, मॉडल्स हो गए, चार्ट्स हो गए, या वैसे कोई चीज़ दिखा के, है ना, उससे बच्चा ज़्यादा सीखता है। फॉर एग्जांपल कि अगर आप बच्चों को, अ, आपने बच्चों को एप्पल दिखाना है, है ना, तो आप वैसे एप्पल ले ही जाओ ताकि बच्चों को पता चले, उनको प-, छोटे बच्चों को अगर, है ना, तो वाइड एप्लीकेबिलिटी हो जाती है। अब इसकी डीमेरिट्स क्या क्या हैं। सबसे पहले कि परफेक्ट मॉडल नहीं कोई होता, वही मैंने बताया कि अगर हम कोई मॉडल दिखा रहे हैं, एप्पल तो चलो वो तो आप ले जाओगे, लेकिन कई चीज़ें आप नहीं उठा के ले जा सकते हैं ना। अगर ताजमहल का ही पूरा, अ, वो है, कैसे अकेले उठा के नहीं, चलो कोई दो, अ, कोई और साथ में उठा के ले गया, है ना, लेकिन वो ऐसा हो सकता है कि वो ब-, बिल्कुल भी डिट्टो ना हो, थोड़ा बहुत मिलता है लेकिन थोड़े बहुत चेंजेस भी हो सकती हैं ना। ट्रेन टीचर चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, मॉडल बनाना भी तो पड़ेगा, तो टाइम कंज्यूमिंग ही होगा, है ना। ज़रूरी नहीं है कि सभी सब्जेक्ट्स के लिए सूटेड हो, है ना, कई चीज़ों के लिए आप मॉडल नहीं बना सकते हैं। लोअर क्लासेस के लिए भी जो है सूटेबल नहीं है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, कई बच्चे जो हैं चार्ट से मॉडल से ज़्यादा पढ़ लेते हैं, लेकिन कई बच्चे जो हैं वो क्रैम करते हैं, या कई बच्चों को जो है, अ, नहीं समझ में आता, तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस की वजह से जब, अ, भी जो है प्रॉब्लम आ सकती है। सो आज हमने जो है मॉडल्स ऑफ टीचिंग के बारे में जाना, उसके कंसेप्ट के बारे में, अज्यूम्पशंस के बारे में, करेक्टरिस्टिक्स के बारे में। ये जो फीचर्स हैं वो करेक्टरिस्टिक्स ही थे, अज्यूम्पशंस के बारे में, फंडामेंटल एलिमेंट्स के बारे में जाना है। So hope you like this, please like, subscribe and share this channel for more and more videos. Thank you.